नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Mr360 Gupta पे। आज की वीडियो में बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे KCA club championship T twenty के आज के दिन के पहले मुकाबले की, जो यहाँ पे खेला जाने वाला है team SWC versus team ACC के बीच में। तो इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको इस मैच की कंप्लीट एनालिसिस करके दूंगा और आप सभी को बताऊंगा कि इस मुकाबले में कौन से प्लेयर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे स्मॉल लीग के लिए और कौन से प्लेयर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे ग्रैंड लीग के लिए, किन प्लेयर्स को आप लोग अपनी टीम में एज अ कैप्टन और किन प्लेयर्स को आप लोग अपनी टीम में as a vice captain pick करके चल सकते हो। तो वीडियो आपको कंप्लीट वॉच करनी है, पूरी देखनी है अगर आप लोग इस मुकाबले में विन करना चाहो। बाकी दोस्तों जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। अभी के समय तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लें क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो सबसे पहले चलते हैं दोस्तों स्कोर कार्ड की ओर, जहाँ पर मैं आपको दोनों टीम्स के लास्ट मैच के परफॉर्मेंस के बारे में बता देता हूँ। तो बात की जाए सबसे पहले वेन्यू, सेम वेन्यू है सनातन धर्म कॉलेज ग्राउंड अल्फोजा। टाइमिंग है नौ बजे सुबह के समय। दोनों टीम आती हैं ग्रुप बी से, जहां पे एसीसी ने दो मुकाबले खेले, दोनों जीते, और जहां पे एसडब्ल्यूसी की शुरुआत तो टूर्नामेंट की काफ़ी शानदार तरीके से हुई थी, लेकिन अभी ये फंसे हुए हैं। तीन मैचेस में सिर्फ एक ही मैच जीते, जो कि इनका पहला मुकाबला था। लास्ट के दो मैचेस ही यहाँ पे हार के आए हैं। तो ओवरऑल आप कह सकते हो कि दोनों टीम्स के विन करने के चांसेस यहाँ पे ऑलमोस्ट फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है। बाकी अगर आपको लगे कि एसीसी थोड़ी सी आपको बेटर लगे तो आप कह सकते हो कि सेवेंटी टू सेवेंटी भी चांसेस यहाँ पे हो सकते हैं एसीसी के विन करने के। तो एक बार दोनों टीम्स के लास्ट मैच के स्कोर कार्ड को भी ज़रा चेकआउट कर लेते हैं। एसडब्ल्यूसी अपना पिछला मुकाबला सैंतीस रनों से हार कर आए हैं। इस मुकाबले में दोस्तों इनकी टीम ने सबसे पहले गेंदबाजी की और अपने अपोनेंट को इन्होंने एक सौ सत्तर रनों पर रोका और उनके नौ विकेट गिरा दिए। जब इनकी बारी आई इस टारगेट को चेस करने की तो इन्होंने उन्नीसवें ओवर के अंदर इस टारगेट को चेस मतलब जब इनकी बारी इस चेस करने की तो इस टारगेट को चेस नहीं कर पाए। उन्नीसवें ओवर के अंदर ही ये दोस्तों यहाँ पे ऑल आउट हो गए, पूरे बीस ओवर भी नहीं खेल पाए। तो इनकी ओर से के एस अरविंद ओपन करने आते हैं मोहम्मद अजहरुद्दीन के साथ। के एस अरविंद दो गेंद बिना खाता खोले और मोहम्मद अजहरुद्दीन जो कि अपनी टीम के सबसे मेन और बेहतरीन बैट्समैन है, लेकिन इस मैच में इनका भी बल्ला नहीं चलता है। छः गेंदों पे ये पाँच रन बना के आउट हो जाते हैं। नंबर तीन पे इन्हीं की ओर से आते हैं विनू मनोहरन लिस्टन अगस्तीन के साथ। विनू मनोहरन बारह गेंदों पे चौदह, लिस्टन अगस्तीन जो कि लास्ट मैच में अच्छा परफॉर्म किए थे, इस मैच में दो गेंदों पे चार। अजीनस एम दोस्तों बयालीस गेंदों पे इक्यावन रन बनाते हैं। हरिकृष्ण के एन दोस्तों नौ गेंदों पे पाँच, गौतम मोहन सत्ताईस गेंदों पे सैंतीस, आसिफ सलाम दोस्तों सात गेंदों पे आठ, एन अफरत दोस्तों एक गेंद बिना खाता खोले, हरिकृष्ण डी एक गेंद बिना खाता खोले और विष्णु पी कुमार भी दोस्तों एक गेंद बिना खाता खोले रहते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों इनकी ओर से आपके लिए जो इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहेंगे वो दोस्तों यहाँ पे अजहरुद्दीन रहेंगे, मनोहरन रहेंगे, अजीनस रहेंगे और गौतम मोहन को आप प्रेफर करना चाहो तो कर सकते हो।
गेंदबाजी की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आसिफ सलाम जो कि डेथ ओवर के अंदर बॉलिंग कराने आते हैं, इनको दो विकेट मिले। विष्णु पी कुमार महंगे साबित हुए, विकेट नहीं निकाल पाए। अफराद लगातार विकेट निकाल कर दे रहे हैं अपनी टीम को। विनू मनोहन को भी ये विकेट मिला और हरी किशन ने भी यहाँ पे तीन विकेट निकाले। अगर यहाँ पे बात की जाए हरी किशन डी की तो इन्होंने अपने पहले ही मुकाबले में दो विकेट निकाले थे। लास्ट के इनके दोनों मैचेस काफ़ी ज़्यादा बेकार गए और किसी और लास्ट में इस वाले मैच में तो इनको चार ओवर की प्रॉपर स्पेल भी नहीं दी गई। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे दोस्तों इनकी अपोनेंट टीम की। अगर बात की जाए टीम एसीसी की तो ये अपना पिछला मुकाबला एक सौ अड़तीस रनों से जीत कर आए। दो एक सकते हो कितना अच्छा बॉलिंग और बैटिंग इनके पास लाइनअप है। तो इनकी टीम ने सबसे पहले यहाँ पे क्या की, गेंद बल्लेबाजी 20 ओवर के अंदर 212 रन बनाए पाँच विकेट के नुकसान पे। जब बारी आई इसको डिफेंड करने की तो अपोनेंट को चौहत्तर रनों पे ही ऑल आउट कर दिया। इनकी ओर से आदिदेव टीजे ओपन करने आते हैं पवन के साथ। आदिदेव टीजे 24 गेंदों पे 20 और पवन दो गेंद बिना खाता खोले आउट हो जाते हैं। जोफिन जोस नौ गेंदों पे आठ, रोजित गणेश सिलेक्शन था इनका कल तीस परसेंट, हमने इनको पिक करके रखा था। इकतालीस गेंदों पे सत्तासी रन बनाए बंदे ने। के राकेश कैप्टन है चौबीस गेंदों पे उनतीस, मोहम्मद अनस सत्रह पे चालीस और उज्जवल कृष्णा तीन पे अठारह। तो इनकी ओर से आपके लिए जो इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहेंगे वो यहाँ पे आदिदेव रहेंगे, पवन श्रीधर रहेंगे, जोफिन जोस रहेंगे, रोजित गणेश और यहाँ पे दोस्तों के राकेश जो है वो यहाँ से आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बाकी बात की जाए इनकी गेंदबाजी की तो यहाँ पे दोस्तों अतीफ बिन अशरफ ने दो ओवर की ही गेंदबाजी की, ये विकेट निकाला। विवेक केपी को दो विकेट मिले, अर्जुन ने भी दोस्तों यहाँ पे दो विकेट निकाले, रोजित गणेश को भी दो विकेट मिले। के राकेश ने दो ओवर की गेंदबाजी की, एक ओवर मेडन किया, हालांकि विकेट नहीं मिला। अनस ने यहाँ पे विकेट निकाला और निपुण बाबू ने भी यहाँ पे दो विकेट निकाले। तो इनके पास देखा जाए तो इन्होंने टोटल अपने सात गेंदबाजों का इस्तेमाल किया और इनके इन सात गेंदबाजों में सिर्फ विवेक केपी और अर्जुन ने यहाँ पे तीन से ज़्यादा ओवर किए, तीन ओवर या चार ओवर किए, तो यहाँ पे इनको विकेट मिले। रोजित गणेश इंपॉर्टेंट है क्योंकि बैटिंग बॉलिंग कराएंगे। इसके अलावा निपुण बाबू यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेंगे और यहाँ पे अतबिन बिन अशरफ। तो ये पांच जो है वो इनके मेन गेंदबाज हैं। बाकी के गेंदबाज हो सकते हैं कि किसी का ओवर शेयर करें या फिर दो दो ओवर की स्पेल कराएं। तो उम्मीद करेंगे आपको ये वीडियो अभी तक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो वीडियो को आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लें ताकि आप सभी को आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री, तो ज़रूर दोस्तों ये काम कर लें। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्ट करूँगा वो टीम आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पे। अभी के समय तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगह पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लें क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं ऐप की ओर, जहां पर आपको कमाल का टीम कॉम्बिनेशन क्रिएट करके दिखा देते हैं।
तो बात की जाए यहाँ पे सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो आपके सामने यहाँ पे चार विकेट कीपर हैं। इन चारों विकेट कीपर्स में से आपके लिए अजहरुद्दीन ही यहाँ से इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि अपनी टीम के कैप्टन भी हैं। पहले मैच में इन्होंने 120 रन बनाए थे, इसके बाद दूसरे मैच में इन्होंने 40 से ज़्यादा रन और तीसरे मैच में इन्होंने 5 रन बनाए, यानी कि लास्ट मैच इनका बेकार गया था। बाकी दो मैचेस में काफ़ी अच्छा इन्होंने परफॉर्म किया। बेस्ट चॉइसेस भी हैं आपके लिए कैप्टन एंड वाइस कैप्टन की, तो इन प्लेयर को तो ज़रूर हम पिक करेंगे। इसके अलावा इस गणेश अभी तक एक भी मैच खेले नहीं है, श्रीराज को भी अभी तक मौका मिला नहीं है। पी श्रीधर ज़रूर दो मैचेस खेले, ओपन करने आए, लेकिन किसी भी मैच में बड़ी इनिंग नहीं खेल पाए। लास्ट मैच में तो बिना खाता खोले ही आउट हो गए थे। इसके अलावा यू कृष्णा के यू भी यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो अभी के लिए मैं यहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन से अजहरुद्दीन को as a wicket keeper pick करके चलूँगा। बैटिंग की बात की जाए दोस्तों तो यहाँ पे के रोजित इंपॉर्टेंट रहेंगे। लास्ट मैच में इनका सिलेक्शन काफ़ी कम था, हमने इनको पिक करके रखा था क्योंकि मैंने आपको बताया था स्कोर कार्ड में तभी दिखाता हूँ, क्योंकि लास्ट मैच इनका जो था ना जहाँ पर ये फ्लॉप हुए थे बैटिंग से, लेकिन इन्होंने बॉलिंग की थी और मैंने इनको सिर्फ बॉलिंग के लिए ही लेकर रखा था। और आप कल देखिए इन्होंने दो विकेट भी निकाले और कितनी शानदार इन्होंने यहाँ पे बल्लेबाजी भी की। तो आज भी हमारे लिए काफ़ी अच्छी ऑप्शन रहने वाले हैं, तो इनको पिक करेंगे। जर्सीर सी एन आज से आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगस्तिन आप पिक करना चाहो कर सकते हो। अगस्तिन अजीनस में किसी एक को आप ही पिक करना, तो मैं यहाँ पे अभी के लिए अजीनस को पिक कर लेता हूँ। इसके अलावा टी आदिदेव अनस भी देखिए बैटिंग बॉलिंग करा रहे हैं। एक यहाँ पर मैं आपको एक और बात बता देता हूँ, जैसे कि जब इनका पहला मैच हुआ था ना किसका, यहाँ पे एसीसी का, तो मैंने आपको बताया था कि पहले मैच में हमने किसको ले रखा था, यहाँ पे क्या नाम था इनका, ए वेणुगोपाल का। इनका सिलेक्शन पहले मैच में भी कम था, लेकिन पहले मैच में इनको एक भी ओवर की बॉलिंग नहीं मिली और कल इन्होंने दो ओवर की बॉलिंग की और इन्होंने देखी यहाँ पे तीन ओवर के अंदर दो विकेट निकाले। तो काफ़ी लोग कह भी रहे थे कि आपने एक वेणुगोपाल को क्यों रखा है अपनी टीम में, क्योंकि इन्होंने ना तो बैटिंग की थी ना बॉलिंग की थी और ये बैटिंग सेक्शन में भी थे। तो ये दोस्तों भाई और डोमेस्टिक मैचेस में आम है, क्योंकि यहाँ पे देखिए सभी मैचेस को सभी मैचेस में किसी ना किसी प्लेयर को मौका देना होता है। तो यहाँ पे कोई भी टीम क्या करती है कि एक मैच में किसी एक प्लेयर को मौका दे देती है, तो एक मैच में किसी अपने मेन प्लेयर को थोड़ा सा रेस्ट भी दे देती है। तो आप अगर आज भी देखोगे तो वे वेणुगोपाल आपको ओवर कराते हुए नजर आ जाएंगे। तो आप चाहो तो यहाँ पे अजीनस की जगह पर किनको ट्राई कर सकते हो, वेणुगोपाल और अनस को, क्योंकि ये दोनों यहाँ पे बैटिंग और बॉलिंग कराएंगे। तो भी यहाँ पर अभी के लिए इनको भी कर रहा हूँ, काफ़ी बड़ा मैं यहाँ पे रिस्क ले रहा हूँ, लेकिन अगर ये हमारा रिस्क वर्क करेगा तो अच्छा खासा हमें प्रॉफिट होगा। तो मैंने यहाँ पे तीन जो बैट्समैन भी करके रखे वो तीनों एसीसी के, जो कि रोजित, अनस और ए वेणुगोपाल, क्योंकि ये तीनों आपको बैटिंग करके देंगे, साथ में बॉलिंग भी करके देंगे। ऑलराउंडर सेक्शन से जोफिन जोस को भी करेंगे, राकेश केजी को भी करेंगे, विनू मनोहन को भी करेंगे और यहाँ पे ए नफरत को भी करेंगे। बाकी के हरिकृष्ण लास्ट मैच में अच्छा परफॉर्म करके आए हैं, दो मैचेस से फ्लॉप हुए थे और लास्ट मैच में इन्होंने तीन विकेट निकाले, तो ज़रूरी नहीं है कि इस मैच में भी इनको विकेट मिले। बाकी काफ़ी लोगों ने विनू मनोहरन का सिलेक्शन काफ़ी कम है, मुझे नहीं पता क्यों कम है, क्योंकि बंदा काफ़ी अच्छा है, बैटिंग भी करा रहा है, बॉलिंग भी करा रहा है, तो मैं इनको ड्रॉप नहीं करूंगा। तो जो मेरे चार मेन ऑलराउंडर्स होंगे वो दोस्तों यही चारों रहने वाले। मैं आज दोस्तों यहाँ पे के हरिकृष्ण को पिक नहीं करूँगा।
बॉलिंग से अदबिन अशरफ डेथ ओवर के अंदर आएंगे। इसके अलावा ये सलाम डेथ ओवर के अंदर आएंगे। एक और बॉलर आपको यहाँ पे चाहिए तो आप चाहो तो यहाँ पे विवेक केपी को ले सकते हो। लास्ट मैच में इन्होंने अच्छा परफॉर्म किया था तो मैं यहाँ पे इनको ही पिक करूँगा। तीनों हमारे पास तीन में तेज गेंदबाज हैं, इनको ही हमने पिक किया है। तो जैसे मैंने आपको बताया था कि एसीसी की टीम थोड़ी सी मुझे स्ट्रॉन्ग लगी, तो इसीलिए सात खिलाड़ी इनकी टीम की ओर से और एसडब्ल्यूसी की ओर से चार प्लेयर्स को पिक करके रखा है। कॉम्बिनेशन की मैं बात करूँ तो मैंने यहाँ पे one wicket keeper, three batsman, four allrounders, three bowlers का कॉम्बिनेशन तैयार किया है। बात की जाए कैप्टन एंड वाइस कैप्टन की, किस प्लेयर को कैप्टन एंड किस प्लेयर को वाइस कैप्टन बनाएंगे, तो कैप्टन यहाँ पे देखिए अजहरुद्दीन, अगर इनका बल्ला चल गया तो विकेट इनका निकालना फिर काफ़ी ज़्यादा मुश्किल रहेगा। लेकिन काफ़ी ऐसे प्लेयर्स हैं जो यहाँ पे बैटिंग और बॉलिंग भी कर रहे हैं, तो उनको भी आप कैप्टनसी दे सकते हो। विनोद मरोन मेरी थोड़ी सी फर्स्ट चॉइस आते हैं, लेकिन आज काफ़ी कम लोगों ने इनको कैप्टन बना के रखा है। तो अभी के लिए चलिए रोजित को कैप्टन, वाइस कैप्टन अजहरुद्दीन को कर देते हैं। बाकी आप चाहो तो इसको रिवर्स भी कर सकते हो, थोड़ा अगर आप सेफ जाना चाहो तो। हमारी दोस्तों टीम जो है वो यहाँ पे रेडी हो गई है, इसको सेव कर देते हैं और एक बार आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू ले लें। तो दोस्तों सेम टीम के साथ स्मॉल लीग ज्वाइन करेंगे, सेम टीम के साथ दोस्तों ग्रैंड लीग ज्वाइन करेंगे। तो एक बार आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू ले लो, जहाँ पर भी आप इन्वेस्टमेंट करें वहाँ पर जाकर आप लोग हमारी इस टीम का यूज़ कर सकते हैं। बाकी अगर हमारी इस टीम से कोई भी प्लेयर नहीं प्ले करता है आफ्टर लाइन पे टॉस के बाद, या दोस्तों जो हमारी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। अभी के समय तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगह पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना, क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। बाकी वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना, घंटा दबा लेना आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो मिलेंगे आप सभी लोगों से जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।